नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। केरल स्थित प्राचीन गुरुवायुर मंदिर से हमारी इस खास रिपोर्ट में हम आपको आज बताएंगे इस मंदिर का इतिहास, इसकी विशेषताएं और यहाँ पर अंदर क्या-क्या प्रक्रियाएं होती हैं जिससे आप भी अध्यात्म के जरिए अपना लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इस मंदिर में जो अन्य विशेषताएं हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं श्रद्धालुओं के लिए खास तौर पर प्रबंध किए जाते हैं। इस पारंपरिक वेशभूषा को पहनकर ही आप मंदिर के अंदर जा सकते हैं।
गुरुवायुर मंदिर केरल के गुरुवायुर में स्थित एक प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है जो कि भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है। यह प्राचीन मंदिर अनेक शताब्दियों से सभी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करता रहा है। इस मंदिर में श्री कृष्ण जी की गुरुवायुरप्पन रूप में पूजा की जाती है, जो कि वास्तव में भगवान कृष्ण का ही बाल रूप है। इसके अलावा इस मंदिर में भगवान विष्णु के दस अवतारों को भी दर्शाया गया है। मंदिर में स्थापित प्रतिमा मूर्ति कला का ही बेजोड़ नमूना है। यह कहा जाता है कि इस प्रतिमा को भगवान विष्णु ने ब्रह्मा जी को सौंप दिया था। गुरुवायुरप्पन मंदिर के गर्भगृह में भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति के चार हाथ हैं। भगवान ने एक हाथ में शंख और दूसरे में सुदर्शन चक्र ले रखा है, जबकि भगवान ने तीसरे और चौथे में कमल धारण कर रखा है। गुरुवायुर मंदिर के बारे में धार्मिक अभिलेखों द्वारा इसकी महत्ता का वर्णन मिलता है, जिसमें से एक कथा के अनुसार भगवान श्री कृष्ण ने मूर्ति की स्थापना द्वारका में की थी। एक बार जब द्वारका में भयंकर बाढ़ आई तो यह मूर्ति बह गई और बृहस्पति को भगवान कृष्ण की यह तैरती हुई मूर्ति मिली। उन्होंने वायु की सहायता द्वारा इस मूर्ति को बचा लिया और प्रतिमा को उचित स्थान पर स्थापित करने के लिए पृथ्वी पर एक उचित स्थान की खोज आरंभ कर दी। इसी समय वो केरल पहुंचे, जहां उन्हें भगवान शिव व माता पार्वती के दर्शन हुए। शिव ने कहा कि यही स्थल सबसे उपयुक्त है, अतः यहीं पर मूर्ति की स्थापना की जानी चाहिए। तब गुरु एवं वायु ने मूर्ति का अभिषेक कर उसकी स्थापना की और भगवान ने उन्हें वरदान दिया कि प्रतिमा की स्थापना गुरु एवं वायु के द्वारा होने के कारण इस स्थान को गुरुवायुर के नाम से जाना जाएगा। तब से यह पवित्र स्थल इसी नाम से प्रसिद्ध है। एक अन्य मान्यता के अनुसार इस मंदिर का निर्माण स्वयं विश्वकर्मा द्वारा किया गया था और मंदिर का निर्माण इस प्रकार हुआ कि सूर्य की प्रथम किरणें सीधे भगवान गुरुवायुर के चरणों पर गिरें। मंदिर में स्थापित भगवान कृष्ण की मूर्ति की विशेष पूजा आराधना का विधान है। यहाँ गर्भगृह में विराजित भगवान की मूर्ति को आदि शंकराचार्य द्वारा निर्देशित विधि विधान द्वारा ही पूजा जाता है। मंदिर में वैदिक परंपरा का निर्धारण होता है। गुरुवायुर की पूजा के पश्चात मम्मियूर शिव की आराधना का विशेष महत्व है। इनकी पूजा किए बिना भगवान गुरुवायुर की पूजा को संपूर्ण नहीं माना जाता है। मंदिर अपने उत्सवों के लिए भी विख्यात है। शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि का यहाँ खास महत्व है। इस समय यहाँ पर उत्सव का आयोजन किया जाता है। साथ ही विलक्कू एकादशी का पर्व भी मनाया जाता है। मंदिर में कर्नाटक संगीत और अन्य केरल के पारंपरिक नृत्य का आयोजन होता है। मंदिर में लगभग हर दिन शादियाँ और छोरुनु का आयोजन किया जाता है। दिन में दो बार भक्तों के लिए निःशुल्क भोजन का भी आयोजन होता है। अगर आप गुरुवायुर में हैं तो शिवेली का त्यौहार जाना नहीं भूलें।
इस मंदिर का पौराणिक और धार्मिक दृष्टि से बहुत महत्व है। यहाँ पहनावे को लेकर बहुत सख्ती से अमल किया जाता है। पुरुष केरल की पारंपरिक लुंगी जिसे मुंडू कहा जाता है वही पहनते हैं और महिलाएं साड़ी अथवा सलवार सूट। किसी अन्य परिधान को पहनकर मंदिर में प्रवेश करने पर मनाही है। हम आपको बताना चाहेंगे कि गुरुवायुरप्पन मंदिर को दुनिया दक्षिण की द्वारिका के नाम से भी जानती है। मंदिर में तुलाभरम की रस्म भी निभाई जाती है। शास्त्रों में दान के जितने प्रकार बताए गए हैं उनमें तुलाभरम सर्वश्रेष्ठ है। तुलाभरम यदि आप भी करना चाहते हैं तो उसके लिए मंदिर प्रशासन में पहले पंजीकरण करा लेना होता है और उसके लिए समय लेना होता है। इस हिंदू रस्म के तहत कोई व्यक्ति फूल, अनाज, फल और ऐसी ही वस्तुओं के साथ तराजू में खुद को तौलता है और उसके वजन के बराबर वस्तुएं दान दी जाती हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी जब गुरुवायुर मंदिर का दौरा किया था तो अपने वजन के बराबर कमल के फूलों का दान किया था।